वो भी दिखाती हूँ कि वहाँ पे और कौन कौन सी shops हैं डिफरेंट डिफरेंट, वहाँ से हम और क्या क्या ख़रीद सकते हैं। So welcome back to my channel दोस्तों। तो वीकेंड आ चुका है और वीकेंड के रिचुअल स्टार्ट हो चुके हैं। ज़्यादा कुछ नहीं, घर की नॉर्मल वीकली ग्रॉसरी शॉपिंग के लिए निकल रहे हैं अभी। आपने मेरा ग्रॉसरी शॉपिंग वाला व्लॉग तो देखा ही होगा, अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ जाओ मेरे चैनल पे और वो व्लॉग ज़रूर देखो। तो बस इस वीक की फिर से ग्रॉसरी लेने के लिए निकल रहे हैं वही शॉपिंग सेंटर में जहाँ से हम लोग जनरली ख़रीदते, जो मैंने आपको अपने व्लॉग में दिखाया था कोल्स वुलीज से। तो उसी शॉपिंग सेंटर में और भी बहुत सारी shops हैं, तो चलिए आज आपको वो भी दिखाती हूँ कि वहाँ पे और कौन कौन सी shops हैं डिफरेंट डिफरेंट, वहाँ से हम और क्या क्या ख़रीद सकते हैं। तो चलिए आज आपको दूसरी shops दिखाते हैं अदर देन ग्रॉसरीज। चलिए।
और निकलने से पहले मेरा आउटफिट ऑफ द डे।
तो बस पहुंच गए हम लोग अपने शॉपिंग सेंटर अपनी वीकली ग्रॉसरी शॉपिंग के लिए। और आज कोल्स में जहाँ से हम लोग अपना वीकली राशन ख़रीदते हैं, वहाँ पे मैंने एक बहुत अच्छी चीज़ देखी। ये इंडियन करके एक सेक्शन इंट्रोड्यूस हुआ है, ये पहले नहीं था यहाँ पे, लेकिन अभी ये रिसेंटली इंट्रोड्यूस हुआ है। और यहाँ पे इंडिया से रिलेटेड, जहाँ इंडिया में जो सामान मिलता है उससे रिलेटेड चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि पापड़ हो गया, स्पाइसेस हो गए, ये कुछ करीज़ हैं, रोटी हो गई, नान हो गई। तो ये सब देख के बहुत अच्छा लगा। ये रिसेंटली इंट्रोड्यूस हुआ है ये सेक्शन यहाँ पे। तो चलिए अब मैं आपको सैर कराती हूँ यहाँ के shops की जो यहाँ पे मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक जूलर की शॉप है, यहाँ पे आपको ज्वेलरीज मिल जाती हैं, डायमंड, आर्टिफिशियल डायमंड, हर वैरायटी की। उसके बाद ये आगे लूवीज़, यहाँ पे कपड़े मिल जाते हैं। ये है बैंक यहाँ का।
और ये है एक की स्पॉट, यहाँ पे आपको गिफ्ट्स और आप की का कॉपी बनवा सकते हैं। ये एक बोहेमियन शॉप है, यहाँ पे बोहेमियन कपड़े और बोहेमियन होम डेकोर के सामान और एक्सेसरीज मिलती हैं। बहुत फंकी और बहुत सही आइटम्स मिलते हैं यहाँ पे। ये नेक्स्ट आ गया हमारा सप्लीमेंट मार्ट, जो फिटनेस फ्रीक लोग हैं उनके लिए। और ये है एक होम डेकोर की शॉप, यहाँ पे होम डेकोर करने के लिए बहुत अच्छे अच्छे आइटम्स मिलते हैं। ये हो गया हमारा वही वूलवर्थ, जहाँ से हम वीकली सामान लेते हैं। मीनू थ्रेडिंग एक सलून है, कोई इंडियन ही रन करती है इसको। और ये एक बढ़िया सा कैफेटेरिया है अपना मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करने के लिए। ये जो नेल्स के शौकीन हैं। और ये दूसरा बैंक है, बैंक वेस्ट करके, तो आज वीक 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 ऑफ है यहाँ पे। और ये एटीएम है इसका। इधर आ गए हम लोग, ये एक्सट्रीम एज करके शॉप। यहाँ पे जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड सारे इक्विपमेंट्स हैं, गियर्स हैं, वेयर है, सब मिलता है। और ये है फ्रेश फ्लावर की शॉप। जब भी हम इससे पास करते हैं तो बहुत फ्रेश फ्रेगनेंस आती है। ये बच्चों के लिए एक मशीन है टॉयज़ ग्रैब करने वाली। और इसी के बाजू में है एक ये होम फर्निशिंग एंड बेडिंग की शॉप। आप यहाँ पे एक सोफ़ा देख सकते हैं थ्री सेवन नाइन नाइन, जो कि अराउंड दो लाख रुपए का ये सोफ़ा अराउंड पड़ेगा। तो कितना कॉस्टली आप देख सकते हैं यहाँ का फर्नीचर। ये एक गिफ्ट शॉप है और उसके बाजू में ये है बुटीक। और ये देखिए पीहू अपने पापा के साथ मस्ती करती हुई। तो ये कुछ शॉप्स हैं जो यहाँ पे रहती हैं और यहाँ पे अच्छा सामान मिल जाता है। थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है इंडिया से कंपैरिजन में, लेकिन हाँ यहाँ पे बहुत वाइड वैरायटीज़ की शॉप है, जैसे हमें चाहिए सामान वैसा मिल जाता है। तो हमने कर ली अपनी वीकली शॉपिंग डन इस हफ्ते की, और बस अब हम आगे बढ़ेंगे। जैसे हम निकले रास्ते में तो मैंने देखा एक बहुत प्यारा सा Church था, तो ये देख के बहुत अच्छा लगा। तो मैंने सोचा आपको भी इसका नज़ारा दिखाऊं, कितना ब्यूटीफुल है। कभी टाइम मिला तो पक्का इसके अंदर भी जाएंगे। और हम निकल ही रहे थे तो मनीष को एक बुक लेनी थी और मुझे भी एक नावल पढ़ने के लिए नावल चाहिए थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आज Library भी चलते हैं और यहाँ से बुक ग्रैब कर लेते हैं। तो ये है यहाँ की Library. उससे पहले आप Library के जस्ट बाहर का व्यू देखिए, कितना पीसफुल है ना। तो बस ये है सामने Library. तो हमने सोचा चलिए चलते हैं और वीकेंड के लिए एक बुक ले लेते हैं। तो ये एंट्रेंस है और Library और यहाँ का Theatre साथ साथ ये ये सामने जो आप देख रहे हैं ये पूरा Theatre है। यहाँ पे ये एंटर करते ही ये डिफरेंट डिफरेंट लाउंजेस हैं जहाँ पे अलग अलग मूवीज़ की स्क्रीनिंग होती है। तो ये आप देख सकते हैं ए बी सी करके अलग अलग लाउंज, मतलब आप कह सकते हैं मल्टीप्लेक्सेस हैं जहाँ पे अलग अलग मूवीज़ की स्क्रीनिंग चलती है।
और बस यहाँ से निकलते ही सामने बिल्कुल जस्ट Library पड़ती है, तो हम लोग आज गए Library में। तो ये सब आप देख सकते हैं, Library में भी बहुत वाइड वैरायटी है, मतलब आपको हर एज ग्रुप के लिए हर टाइप की बुक्स मिल जाएंगी। यंग तो यहाँ आप सामने देख सकते हैं लैपटॉप्स, और यहाँ पे डेस्क है, चेयर है। तो यहाँ बैठ के आप आराम से अपनी बुक पढ़ सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं अपने टॉपिक्स पे। और ये कुछ सीडीज़ हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्रीज़ और कुछ मूवीज़ की। और ये एक जूनियर किड्स सेक्शन है। यहाँ का सबसे अच्छा चीज़ मुझे क्या लगा, जैसे कुछ पेरेंट्स आते हैं वो अपना शांति से बैठ के रिसर्च करना चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं किसी बुक को, तो बच्चों के लिए अलग एक सेक्शन दे रखा है। यहाँ देखिए टेबल चेयर्स हैं, यहाँ पे बच्चे बैठ के अपनी ड्राइंग्स कर सकते हैं, या फिर ये प्ले हाउस दे रखा है, यहाँ पे बच्चे अपना खेल सकते हैं, सो that बच्चे यहाँ इंग्रॉस्ड रहें और पेरेंट्स अपना पढ़ाई कर सकें। और ये आप देख सकते हैं एक फुल व्यू पूरा Library का, अलग अलग सेक्शंस जैसे बने हुए हैं। तो ये है इस Library का फुल व्यू। तो बस हमने भी अपनी बुक ली जो हमें लेनी थी। यहाँ पे एक कार्ड इशू होता है, उस कार्ड के थ्रू हम बुक ले सकते हैं कुछ सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम के लिए, और वापस आके सबमिट करना पड़ता है, नहीं तो पेनल्टी लगती है। तो बस हमने अपनी बुक ली और घर के लिए निकल गए। ये क्लिप दो दिन बाद की है दोस्तों। तो कभी-कभी ऐसा होता है ना, आप बहुत लो फील करते हो और आपको कुछ भी करने का मन नहीं करता, बस मन करता है आप लेज़ी बन के बस पड़े रहो अपने बिस्तर में। तो बस ये दो दिन कुछ ऐसे ही थे, मेरा कुछ भी करने का मन नहीं था, तो बस मैं बहुत लेज़ी हो रखी थी और मुझे बहुत लो फील हो रहा था। तो मनीष ने कहा कि चलो थोड़ा ड्राइव पे चलते हैं, थोड़ा घूम कर आते हैं, तुम्हें शायद अच्छा लगेगा। तो बस हम लोग वहीं के लिए निकल पड़े थे। ये थोड़ा शाम का टाइम था तो बहुत अच्छा नज़ारा लग रहा था। <laughs> तो बस चलते चलते हम लोग पहुंच गए थे Mac D, और ये है यहाँ के Mac D का नज़ारा। Mac D से बस कॉफ़ी ली हमने, क्योंकि यहाँ पे भी एज़ यूजुअल ज़्यादा वेजिटेरियन ऑप्शंस नहीं होते, बर्गर एंड ऑल नहीं मिलता हम लोगों को। बस हैश ब्राउन, कॉफ़ी और फ्रेंच फ्राइज़, यही वेजिटेरियन ऑप्शन रहते हैं यहाँ के Mac D में। और ये देखिए पीहू को अपनी जंपिंग करते हुए। और ये है किड्स प्लेइंग रूम। ये यहाँ का बहुत अच्छा है, यहाँ के सारे ईटिंग आउटलेट्स में बच्चों के लिए एक प्लेइंग रूम दिया जाता है जिसमें बच्चे इंगेज रहते हैं और एंजॉय कर पाते हैं ऐसे आउटलेट्स में आके। और ये सामने है freshly baked muffins, donuts and breads. कितना लजीज लग रहा है दोस्तों। और ये यहाँ के डिजिटल स्क्रीन जहाँ से हम ऑर्डर करते हैं। तो बस हमने पिकअप किया अपना कॉफ़ी और हम निकल पड़े अपने घर की तरफ।
और बस ये घर वापस लौटते हुए का नज़ारा आप देख ही सकते हैं, जिस चीज़ के लिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि यहाँ की स्काईलाइन कितनी प्यारी लग रही है। और बस घर आए, टीवी ऑन किया तो सामने रामायण चल रही थी। एकदम से जैसे इंडिया की याद आ गई। तो मैंने और मनीष ने बैठ के पूरा एंजॉय किया, पूरा ये रावण वध का सीन चल रहा था तो हमने ये देखा, एंजॉय किया। और बस इसी तरह हो गई रात। ये पीहू आजकल रात को नहीं सोती है, परेशान करती है, तो ये अपनी क्रॉलिंग की प्रैक्टिस कर रही है। और इस तरीके से ये वीक मेरा हुआ एंड। अब मैं रेगुलर व्लॉग्स बनाऊंगी, रेगुलर कंटेंट डालने की कोशिश करूंगी। आप लोग भी मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए आप क्या देखना पसंद करेंगे, क्या मैं रेसिपीज़ ज़्यादा डालूँ या होमली व्लॉग ज़्यादा डालूँ, आप लोगों को क्या पसंद है मुझे बताइए। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो बस इसी तरीके से पीहू की मस्ती के साथ ये दिन भी ख़त्म होता हुआ मेरी लाइफ में। बस बहुत जल्दी आप लोगों से वापस मिलूंगी नए कंटेंट के साथ, नए व्लॉग, नए रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, प्यार बांटिए। बाय बाय दोस्तों।